जय शनिदेव मित्रों, मैं Sachin Sharma आपका अपने चैनल पर स्वागत करता हूं। शनिदेव से प्रार्थना करता हूं कि आप सभी लोगों को अपना आशीर्वाद प्रदान करें और आप सभी लोगों की मनोकामना पूर्ण करें। मैं अपने सभी सब्सक्राइबर्स का धन्यवाद करता हूं और आशा करता हूं कि आप लोगों का सपोर्ट मुझे ऐसे ही मिलता रहेगा। मैं अपने सभी सब्सक्राइबर्स के लिए जल्द लेकर आ रहा हूं धनु लगन के जातकों के लिए वर्ष 2022 कैसा रहेगा। 2022 धनु लगन के जातकों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि 2022 में राहु, गुरु और शनिदेव का राशि परिवर्तन है, जो कि आपके जीवन में कुछ ऐसे बदलाव करेगा जिसकी कल्पना आपने नहीं की होगी। तो क्या होगा वो जिससे बदलेगा आपका जीवन, जिससे बदलेगा आपका भाग्य, जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन को ऑन रखिए, जिससे आपको लेटेस्ट अपडेट्स का पता चलता रहे। देखिए, इस वीडियो के अलग-अलग सेक्शन में हम चर्चा करेंगे आपके कैरियर संबंधित नवंबर का महीना कैसा रहेगा, आपके फाइनेंस संबंधित नवंबर का महीना कैसा रहेगा, आपके रोमांस संबंधित नवंबर का महीना कैसा रहेगा, आपके फैमिली संबंधित नवंबर का महीना कैसा रहेगा, आपके स्वास्थ्य संबंधित नवंबर का महीना कैसा रहेगा, और अंत में हम चर्चा करेंगे उन महत्वपूर्ण उपायों की जिन्हें नवंबर के महीने में करने से आपको लाभ प्राप्त होगा। तो यदि आपकी कुंडली के प्रथम भाव में 9 नंबर लिखा है और उसके साथ उसी भाव में एल ए लिखा है, जैसा कि आप देख रहे हैं, और यदि आप अपनी कुंडली हिंदी में देख रहे हैं तो वहां प्रथम भाव में एल ए के स्थान पर हिंदी में ल लिखा होगा। तो यह मासिक राशिफल नवंबर 2021 आपके लिए है। बाकी सभी लगन के लिए आप मेरे दूसरे वीडियो देख सकते हैं। इस महीने में सूर्यदेव का बहुत ही महत्वपूर्ण राशि परिवर्तन है, क्योंकि यहाँ सूर्यदेव केतु के साथ युति में ग्रहण दोष का निर्माण आपकी कुंडली में करेंगे, जहां राहु की भी दृष्टि है। तो इसका आपके कैरियर पर, आपके पारिवारिक जीवन पर, आपके स्वास्थ्य पर, आपके फाइनेंसेस पर क्या प्रभाव पड़ सकता है, इन सभी विषयों पर डिटेल में हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और सर्वप्रथम बात करते हैं आपके कैरियर संबंधित नवंबर का महीना कैसा रहेगा। 1 से 16 नवंबर तक का समय आपकी कुंडली कुछ इस प्रकार दिखेगी जैसा आप देख रहे हैं। वर्तमान समय में मंगलदेव, बुधदेव और सूर्यदेव की युति आपकी कुंडली के 11वें भाव में है। केतु आपकी कुंडली के 12वें भाव में है, राहु आपकी कुंडली के छठे भाव में है, शनिदेव आपकी कुंडली के दूसरे भाव में है, गुरु आपकी कुंडली के तीसरे भाव में है और शुक्रदेव आपकी कुंडली के लगन भाव में है। तो चलिए चर्चा करते हैं कि इन सभी ग्रहों का आपके कैरियर पर क्या प्रभाव पड़ सकता है। वर्तमान समय में सूर्यदेव, बुधदेव और मंगलदेव की युति आपकी कुंडली के 11वें भाव में है। इस समय में सूर्यदेव अपनी नीच की राशि में है और सूर्यदेव और मंगलदेव की दृष्टि कुंडली के पंचम भाव पर है, जो कि सूर्यदेव की उच्च की राशि है और मंगलदेव की स्वयं की राशि है। सूर्यदेव आपकी कुंडली में भागेश हैं और मंगलदेव आपकी कुंडली में पंचमेश हैं, जिसके कारण यदि आपने पिछले कुछ समय से अधिक मेहनत की और आपको उसका फल नहीं मिल रहा था तो वो यहां मिलता दिखाई देगा, वो यहां मिलना प्रारंभ होगा। यदि आपका किसी प्रकार का कोई बिजनेस है जो आप अपने मित्रों के साथ चला रहे हैं तो उसमें आपको सकारात्मक परिणाम देखने को मिलेंगे। इस प्रकार का बिजनेस आपका आगे बढ़ता दिखाई देगा। परंतु यहां किसी प्रकार का मतभेद आपके मित्रों के साथ हो सकता है, थोड़ा सतर्क रहें।
सूर्यदेव का ग्यारहवें भाव में होना आपको ज्ञान अर्जित करने में भी किसी प्रकार से सहायक सिद्ध होगा। आप किसी भी प्रकार का कोई कोर्स, किसी प्रकार की कोई पढ़ाई अपनी नौकरी को लेकर, अपने बिजनेस को लेकर यदि करना चाहते हैं तो ये समय उसके लिए उपयुक्त रहेगा। मंगलदेव की दृष्टि आपकी कुंडली के दूसरे भाव पर, पंचम भाव पर और छठे भाव पर होगी, जैसा आप इन एरो की मदद से देख पा रहे हैं, जिसके कारण आपकी नौकरी में, आपके व्यवसाय में यात्राएं बढ़ने की संभावना भी बन जाती है। ऐसी संभावना भी यहाँ बनती है कि आपकी नौकरी में आपको ट्रांसफर मिल जाए। विद्यार्थियों के लिए भी ये समय शुभ समय रहेगा। आपकी कंसंट्रेशन बढ़ेगी, आपकी एकाग्रता बढ़ेगी, आपको आपकी मेहनत अनुसार फल मिलता दिखाई देगा। आप यदि सरकारी नौकरी के लिए प्रयत्न कर रहे हैं तो उसमें भी आपको कुछ सकारात्मक परिणाम यहाँ देखने को मिल सकते हैं। इसका आपके फैमिली लाइफ पर और आपके स्वास्थ्य पर क्या प्रभाव पड़ सकता है, इस पर हम अपने फैमिली रिलेटेड सेक्शन में और हेल्थ रिलेटेड सेक्शन में आगे चर्चा करेंगे। इस समय शुक्रदेव आपकी कुंडली के लगन भाव में है और शुक्रदेव आपकी कुंडली में मारक ग्रह हैं। जी हाँ, शुक्रदेव आपकी कुंडली में मारक ग्रह हैं, जिसके कारण यदि आप पार्टनरशिप बिजनेस में हैं, यदि आपका कोई पार्टनरशिप बिजनेस चल रहा है तो उसमें उतार चढ़ाव आपको देखने को मिल सकता है। आपके पार्टनर्स के साथ संबंधों में तनाव की स्थिति भी बढ़ती दिखाई देगी। आपके मन में किसी प्रकार की अशांति यहाँ बढ़ सकती है, किसी प्रकार की अस्थिरता आपके मन में बढ़ने की संभावना है। आपके विचारों में भी अस्थिरता आती दिखाई देगी। शुक्रदेव का लगन भाव में होना, इसके आपके पारिवारिक जीवन पर क्या प्रभाव पड़ेंगे, इस पर हम अपने फैमिली रिलेटेड सेक्शन में आगे चर्चा करेंगे। वर्तमान समय में गुरु आपकी कुंडली के तीसरे भाव में है। गुरु का तीसरे भाव में होना, ऐसे जातक अपने पिता और अपने गुरुजनों का आदर सम्मान करते हैं। आप अपनी परंपरा और संस्कृति से जुड़े रहते हैं। आपका भाग्य आपका साथ देता है। आप यदि जीवन के किसी ऐसे मोड़ पे खड़े हैं जहां आपको समझ नहीं आ रहा कि अब क्या होगा, तो ऐसे समय में आपका भाग्य आपका साथ देता दिखाई देगा। आपको कुछ शुभ अवसर इस प्रकार की समस्या से निकलने में सहायक सिद्ध होंगे। तो गुरु का तीसरे भाव में होना आपको भाग्यवान बनाता है। आपके रुके हुए कार्य पुनः प्रारंभ होंगे, आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा। यहाँ पर यदि आप किसी प्रकार के धार्मिक और सामाजिक कार्यों से जुड़े हैं और यदि आप धार्मिक स्थलों के साथ जुड़कर किसी प्रकार का कोई बिजनेस कर रहे हैं तो उसमें भी आपको लाभ मिलने की संभावना बहुत अधिक बनी हुई है। आपको आने वाले समय में सकारात्मक परिणाम गुरु के इस प्लेसमेंट के देखने को मिलेंगे। यहाँ पर आने वाले समय में आपकी नौकरी को लेकर, आपके बिजनेस को लेकर छोटी बड़ी यात्राएं होने की संभावना भी बनी हुई है। ये यात्राएं धार्मिक स्थल पर भी हो सकती हैं, जिसके कारण आपको कुछ समय पश्चात इन यात्राओं से लाभ मिलेगा। आप यदि अपने छोटे भाई बहनों के साथ किसी प्रकार का कोई बिजनेस चला रहे हैं, उसमें आपको सफलता मिलती दिखाई देगी। ऐसे किसी बिजनेस में आपको लाभ मिलने की संभावना अधिक है।
आपके सेल्फ कॉन्फिडेंस अर्थात आपके आत्मविश्वास में वृद्धि होगी। यदि आप अपने आत्मविश्वास के कारण किसी नए प्रोजेक्ट को, किसी नए कार्य को आगे लेकर जाने में असमर्थ थे तो आपका आत्मबल यहाँ बढ़ता दिखाई देगा। आप में एक सकारात्मक ऊर्जा बनेगी। आप एक सकारात्मक ऊर्जा के साथ, एक सकारात्मक सोच के साथ अपने कार्य को आगे लेकर जाने में सक्षम रहेंगे। वर्तमान समय में शनिदेव स्वराशि होकर आपकी कुंडली के दूसरे भाव में है। शनिदेव का दूसरे भाव में होना आपको किसी प्रकार का मानसिक तनाव दे सकता है, आपको थोड़ा आलसी भी बना सकता है। आप समाज से, अपनी फैमिली से, अपने कुटुंब से भी दूर हो सकते हैं। आपका इंटरेस्ट अपनी फैमिली में थोड़ा कम होता दिखाई देगा। आपको अपने कार्य में अधिक रुचि रहेगी। आप अपने वर्क लाइफ को बैलेंस करने में भी यहाँ थोड़ा असमर्थ अपने आप को महसूस कर सकते हैं। दूसरे भाव में शनि आपको काला जादू, रिसर्च अर्थात शोध, जासूस, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट जैसे कार्यों की तरफ अधिक आकर्षित कर सकता है। इसका आपके स्वास्थ्य पर क्या प्रभाव पड़ेगा, इस पर हम अपने स्वास्थ्य संबंधित सेक्शन में आगे चर्चा करेंगे। यहाँ पर ऐसे जातकों को कुछ अधिक लाभ मिल सकता है जो लोग रिसर्च अर्थात शोध के कार्य से जुड़े हैं, जो लोग सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट के कार्य में हैं, जो लोग कृषि से भी जुड़े हैं, तो ऐसे जातकों को यहाँ कुछ लाभ मिल सकता है। वर्तमान समय में शनिदेव आपकी कुंडली के दूसरे भाव में है। आप शनिदेव के उपाय अवश्य करें, आपको लाभ मिलेगा। वर्तमान समय में राहु आपकी कुंडली के छठे भाव में है। किस प्रकार के जातकों को सकारात्मक फल राहु के छठे भाव के मिल सकते हैं? देखिए, जो जातक विदेश जाना चाहते हैं, जो जातक विदेश में नौकरी ढूंढ रहे हैं और उनको सफलता नहीं मिल पा रही थी, तो आपको यहाँ किसी प्रकार का कोई शुभ अवसर अपने विदेश से संबंधित किसी भी कार्य में मिलने की संभावना यहाँ बनी हुई है। आप यदि इंपोर्ट एक्सपोर्ट के कार्य से जुड़े हैं तो भी यहाँ आपको कुछ अच्छे अवसर मिलते दिखाई देंगे। आपको यहाँ अपने बिजनेस में शुभ फल देखने को मिलेंगे। आप अपने दुश्मनों पर, अपने प्रतिद्वंदियों पर भारी पड़ सकते हैं। आपको इंटरव्यू में सफलता मिलने की संभावना भी बहुत प्रबल है। यदि आप किसी प्रकार के ऑनलाइन के कार्य से भी जुड़े हैं तो उसमें भी आपको सफलता मिलती दिखाई देंगी। 16 से 21 नवंबर तक का समय आपकी कुंडली कुछ इस प्रकार दिखेगी जैसा आप देख रहे हैं। इस समय में सूर्यदेव का गोचर आपकी कुंडली के 11वें भाव से आपकी कुंडली के 12वें भाव में होगा, जैसा आप यहाँ देख पा रहे हैं। इस समय सूर्यदेव की युति केतु के साथ कुंडली के 12वें भाव में होगी, जहाँ पर राहु की भी दृष्टि है, जिसके कारण यहाँ आपको जीवन के विभिन्न विभिन्न पहलुओं में सकारात्मक और नकारात्मक प्रभाव देखने को मिल सकते हैं। आइए उन पर चर्चा करते हैं। यहाँ पर आपको किसी प्रकार के कंपटीशन में, किसी प्रकार की प्रतिस्पर्धा में कुछ अकस्मात लाभ भी मिल सकता है।
जिसकी कल्पना आपने ना की हो। अर्थात यदि आपका किसी प्रकार का कोई इंटरव्यू है आपकी नौकरी को लेकर, और ये नौकरी यदि विदेश में है, मान लीजिए आपके बिजनेस को लेकर किसी प्रकार का कोई टेंडर निकलना है, तो इस प्रकार के कार्यों में आपको अकस्मात लाभ भी यहाँ मिल सकता है। आपका यदि वीजा संबंधित कोई कार्य था और उसमें आपको बाधाएं आ रही थी, उसमें आपको अड़चने आ रही थी, और यदि आपको ये लगने लगा था कि अब कुछ नहीं हो सकता, तो इस प्रकार के कार्य में आपको किसी प्रकार का अकस्मात सकारात्मक परिणाम भी देखने को मिल सकता है। परंतु यहाँ पर आपको किसी प्रकार के सरकारी कामकाज में कुछ नकारात्मक प्रभाव भी इसके देखने पड़ सकते हैं। यदि आपका कोई कार्य सरकारी विभाग में रुका हुआ था तो उसमें और विलंब हो सकता है, उसमें मानसिक तनाव आपका बढ़ सकता है। यदि आप सरकारी नौकरी में हैं तो आपकी नौकरी को लेकर तनाव बढ़ सकता है, आपके कार्य को लेकर, आपके बिजनेस को लेकर भी मानसिक तनाव यहाँ बढ़ने की संभावना बनी हुई है। आप इस समय में किसी भी प्रकार के लड़ाई झगड़े से थोड़ा दूर रहें। वर्तमान समय में सूर्यदेव कुंडली के बारहवें भाव में है, जहां पर ग्रहण दोष का निर्माण हो रहा है, और शनिदेव आपकी कुंडली के दूसरे भाव में है, जिसके कारण आप यदि जिम करते हैं, किसी प्रकार का वाहन चलाते हैं, तो आपको बहुत अधिक सतर्क रहना होगा। आपकी छोटी सी भी भूल, छोटी सी लापरवाही आपको परेशानी में डाल सकती है, आप थोड़ा सतर्क रहें। 22 से 30 नवंबर तक का समय आपकी कुंडली कुछ इस प्रकार दिखेगी जैसा आप देख रहे हैं। यहाँ पर बुधदेव का गोचर आपकी कुंडली के ग्यारहवें भाव से आपकी कुंडली के बारहवें भाव में है, जहां पर केतु और सूर्यदेव की युति है, जहां पर ग्रहण दोष है। बुधदेव का ये गोचर इस ग्रहण दोष के नकारात्मक प्रभावों में आग में घी की तरह काम कर सकता है। जी हाँ, आपका मानसिक तनाव बहुत अधिक बढ़ सकता है। आपके कार्यों को लेकर किसी प्रकार का मानसिक तनाव यहाँ बहुत अधिक बढ़ता दिखाई देगा। इस समय आप किसी भी प्रकार का कोई गलत निर्णय अपने कार्य के प्रति, अपने बिजनेस के प्रति लेने में बाध्य भी हो सकते हैं। आपको यहाँ किसी भी प्रकार का निर्णय लेने से पूर्व उस पर पुनः विचार करना होगा, चाहे वो निर्णय आपकी नौकरी के लिए हो, चाहे वो आपकी प्रॉपर्टी में निवेश के लिए हो, चाहे वो आपके वाहन खरीदने के लिए हो, चाहे वो निर्णय आपके बिजनेस के प्रति हो, तो, तो आपने थोड़ा सावधान रहना होगा। इसका आपके फाइनेंसेस पर क्या प्रभाव पड़ सकता है, इस पर हम अपने फाइनेंस रिलेटेड सेक्शन में आगे चर्चा करेंगे। तो ये था आपके कैरियर संबंधित नवंबर का महीना कैसा रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं आपके स्वास्थ्य संबंधित नवंबर का महीना कैसा रहेगा। 17 नवंबर के बाद का समय ऐसे जातकों को सावधान रहना होगा जिन्हें अपनी रीढ़ की हड्डी से संबंधित और पेट के निचले हिस्से से संबंधित किसी प्रकार की कोई समस्या है तो वो आपको यहाँ अधिक परेशान कर सकती है। आपको थोड़ा सतर्क रहना होगा। 6 से 7 नवंबर और 19 से 20 नवंबर का समय आपके स्वास्थ्य को लेकर गंभीर समस्या उत्पन्न कर सकता है। यहाँ आपको नींद आने में समस्या हो सकती है, आपकी बेचैनी बहुत अधिक बढ़ सकती है, आपके पेट के निचले हिस्से से संबंधित किसी प्रकार की समस्या बढ़ सकती है। आपको क्या उपाय करने हैं मैंने उपाय सेक्शन में बताए हैं, आप वो अवश्य करें, आपको लाभ मिलेगा। तो ये था आपके स्वास्थ्य संबंधित नवंबर का महीना कैसा रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं आपके फाइनेंस और वित्त संबंधित नवंबर का महीना कैसा रहेगा। 16 नवंबर तक का समय आपके फाइनेंस के लिए, आपके वित्त के लिए सकारात्मक समय रहेगा। आपको इस समय आपके फाइनेंसेस में वृद्धि होती दिखाई देगी। किसी भी प्रकार का कोई तनाव आपके फाइनेंस को लेकर बना हुआ था वो यहाँ समाप्त होगा। 17 नवंबर के बाद आपको थोड़ा सतर्क रहना होगा। इस समय आपके खर्चे अधिक हो सकते हैं। आप इस समय किसी भी प्रकार का कोई व्यर्थ खर्चा ना करें, आपके लिए उचित रहेगा। ये समय आपके दवाइयों में भी खर्चे को बढ़ा सकता है, अर्थात आपके स्वास्थ्य को लेकर खर्चे बढ़ते दिखाई देंगे। 8 से 9 नवंबर के बीच आपको अप्रत्याशित लाभ मिलने की संभावना बनी हुई है। यदि आपका ऑनलाइन बिजनेस है, आप शेयर ट्रेडिंग में हैं, आपने कहीं निवेश किया था, इस प्रकार के निवेश से आपको लाभ मिलने की संभावना बनती है। 6 से 7 नवंबर के बीच आपके खर्चे बहुत तेजी से वृद्धि करेंगे। आप किसी भी प्रकार का व्यर्थ खर्चा ना करें, व्यर्थ खर्चे से बचें, अन्यथा इस समय आपको मानसिक तनाव दे सकता है। तो ये था आपके फाइनेंस और वित्त संबंधित नवंबर का महीना कैसा रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं आपके रोमांस और प्रेम संबंधित नवंबर का महीना कैसा रहेगा। जो जातक सिंगल हैं वो 8 से 13 नवंबर के बीच किसी प्रकार के रिलेशनशिप में, अर्थात आप किसी प्रकार के प्रेम संबंध में यहाँ पड़ सकते हैं। और यदि आप रिलेशनशिप में हैं तो नवंबर का समय आपके रिलेशनशिप के लिए सकारात्मक समय रहेगा। आपके रिश्ते मजबूत होंगे, आपकी मानसिक परेशानी आपके रिलेशनशिप को लेकर कम होती दिखाई देगी, आपके संबंधों में सुधार होगा। ये महीना आपके रिलेशनशिप में मजबूती बढ़ेगी। आपके रिश्तों में किसी प्रकार का कोई तनाव चल रहा था तो वो यहाँ दूर होगा। पिछले कुछ समय से यदि किसी भी प्रकार का मानसिक तनाव, किसी भी प्रकार का मेंटल स्ट्रेस आपके रिलेशनशिप को लेकर बना हुआ था तो वो यहाँ दूर होगा। तो ये था आपके रोमांस और प्रेम संबंधित नवंबर का महीना कैसा रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं आपके फैमिली संबंधित नवंबर का महीना कैसा रहेगा। इस महीने में आपको अपने वर्क लाइफ को बैलेंस करने में समस्या उत्पन्न हो सकती है, जिसके कारण आपका मानसिक तनाव आपके वैवाहिक जीवन को लेकर बढ़ सकता है। आपके घर में छोटी-छोटी बातों को लेकर तनाव की स्थिति बढ़ सकती है। आपको अपने वैवाहिक जीवन को भी थोड़ा समय देना होगा, अन्यथा ये समय आपके रिश्तों में दरार भी उत्पन्न कर सकता है। थोड़ा सतर्क रहें।
इस महीने में आप अपने बच्चों पर किसी प्रकार का कोई निर्णय जबरदस्ती थोपने का प्रयत्न ना करें। ये समय आपके रिश्तों में दूरियां उत्पन्न कर सकता है। 17 नवंबर के बाद का समय आपके पिता के साथ भी तनाव बढ़ सकता है। यह तनाव आपकी प्रॉपर्टी को लेकर हो सकता है, यह तनाव आपके आपसी मतभेद के कारण हो सकता है, यह तनाव आपके पिता के स्वास्थ्य के कारण भी हो सकता है। तो आपने इस समय अपने पिता के स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखना है। तो ये था आपके फैमिली संबंधित नवंबर का महीना कैसा रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं उन महत्वपूर्ण उपायों की जिन्हें नवंबर के महीने में करने से आपको लाभ प्राप्त होगा। आप प्रत्येक शनिवार को काली उड़द की दाल का दान किसी गरीब को अवश्य करें। आप प्रत्येक शनिवार को 5 रुपए अथवा 10 रुपए के सिक्के का दान किसी मंदिर में अथवा किसी गरीब को करें। आपने सिक्के का दान करना है, कागज के नोट का दान नहीं करना। आप अपने माथे पर हल्दी का तिलक लगाकर रखें। आप 17 नवंबर को शाम पाँच बजकर बीस मिनट के बाद एक नारियल और एक नीले रंग का फूल बहते जल में प्रवाहित करें। आप 19 नवंबर को प्रातः छह बजकर चालीस मिनट से शाम पाँच बजकर पचास मिनट के बीच गुड़, रोटी और हरी घास किसी गाय को अवश्य खिलाएं अथवा दान करें। देखिए, इन तिथियों का और इस समय का विशेष ध्यान रखें, ये दान आपके लिए अत्यंत लाभकारी दान रहेंगे। आप रोज सूर्यास्त के बाद कुत्तों को अथवा मछलियों को भोजन अवश्य करवाएं। जिन जातकों का विवाह नहीं हो पा रहा है उन्हें 2 नवंबर और 16 नवंबर को प्रदोष व्रत करना है। इस दिन आप सूर्योदय होने से पूर्व उठें, स्नान करें, शिव मंदिर जाएं, वहां बैठकर आपने 108 बार ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप आपने करना है। इस दिन आप शिव चालीसा पढ़ें, छोटी कन्याओं को भोजन खिलाएं, इससे आपकी मनोकामना पूर्ण होगी। विवाह आदि में जो भी अड़चने आप फेस कर रहे हैं वो आपकी दूर होती दिखाई देंगी। तो ये थे वो महत्वपूर्ण उपाय जिन्हें नवंबर के महीने में करने से आपको लाभ प्राप्त होगा। तो ये था धनु लगन के जातकों के लिए नवंबर 2021 कैसा रहेगा। शनिदेव आप सभी लोगों पर अपना आशीर्वाद बनाकर रखें। धन्यवाद।